हेलो दोस्तों, मैं कन्हैया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेस एंड स्टडी से जुड़ी टिप्स एंड अपडेट्स मिलती रहती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मापन इकाई, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है DU B.Ed and Jamia B.Ed entrance exam के लिहाज से। तो आज की इस वीडियो में जो भी ये मापन इकाई हम डिस्कस करेंगे, इनमें से कुछ तो ऐसी हैं जो कि ऑलरेडी जामिया बीएड और DU B.Ed में पूछी भी जा चुकी हैं, तो इस लिहाज से ये इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। और जितने भी आज हम ये डिस्कस करेंगे वो सारे आप अपने नोटपैड में या फिर कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, ताकि at the time of revision आप सभी को ये सारी चीज़ें रिकॉल हो जाए और आप जब आप एंट्रेंस में बैठे तो वो सारी चीज़ें अगर क्वेश्चन आते हैं यहाँ से तो आप आसानी से कर पाएँ। ठीक है, तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। और इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी से आने वाली प्रत्येक इन्फॉर्मेशन के साथ साथ DU B.Ed और jamia bed entrance exam की प्रिपरेशन से रिलेटेड वीडियोस भी देखने को मिलती रहती है। तो चलिए फाइनली बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो यहाँ पे जो पहली मापन इकाई है वो है वायु की गति। तो वायु की गति को किस में मापा जाता है? तो एनोमीटर में वायु की गति को नापा जाता है। इसके अलावा सेकंड है पायरोमीटर। पायरोमीटर से हम उच्च ताप को नापते हैं, लाइक जितना भी हाई टेम्परेचर होता है उसको पायरोमीटर में नापा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका बैरोमीटर। बैरोमीटर से हम वायुमंडलीय दाब नापते हैं और हाइड्रोमीटर से हम पानी का घनत्व नापते हैं। यहाँ पे दो चीज़ें आपको याद रखनी है, बैरोमीटर और हाइग्रोमीटर। ये जो थर्ड नंबर पे है आपका हाइग्रोमीटर एंड बैरोमीटर। बैरोमीटर आपका वायुमंडलीय दाब नापता है, जबकि हाइग्रोमीटर जो है वो वायु की आर्द्रता नापता है। ठीक है, और हाइड्रोमीटर जो है पानी का घनत्व नापता है। हाइड्रोमीटर ये तो आपका क्लियर हो जाएगा कि हाइड्रो से पानी ही होता है, तो हाइड्रोमीटर से हम पानी का घनत्व नापते हैं, जबकि बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब और हाइग्रोमीटर वायु की आर्द्रता। थोड़ा सा यहाँ पे अंतर है, तो ये आप क्लेरिफाई रखिएगा और अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका स्टेथोस्कोप से क्या नापा जाता है? तो इससे हम दिल की धड़कन नापते हैं कि कितनी तेज़ी से दिल धड़क रहा है और एक मिनट में कितनी तेज़ी से दिल धड़कता है और कितनी बार धड़कता है, तो उससे उसका मापन हम स्टेथोस्कोप से नापते हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा। लाइक बैरोमीटर हो गया, हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर और स्टेथोस्कोप और स्फिग्नोमीटर, ये मतलब कुछ कुछ हैं इतने इंपॉर्टेंट हैं कि ये पूछे जा सकते हैं मोस्ट प्रोबेबली जो इस बार का एंट्रेंस एंट्रेंस एग्जाम होगा उसमें, तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर नोट डाउन करके रखिएगा और याद कर लीजिएगा। ठीक है, स्टेथोस्कोप हो गया दिल की धड़कन वाला। फिर है स्फिग्नोमीटर। स्फिग्नोमीटर का इस्तेमाल रक्तचाप को नापने के लिए होता है, जो ब्लड प्रेशर होता है उसको नापने के लिए होता है। फिर आपका सिस्मोग्राफ, ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिस्मोग्राफ का उपयोग हम भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका फैदोमीटर, ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फैदोमीटर का उपयोग समुद्र की गहराई को नापने के लिए किया जाता है और जो शायद लास्ट टू लास्ट ईयर का एग्जाम हुआ था डीयू का, उसमें शायद समुद्र की गहराई या फिर नाव में किसी प्रकार की कोई मशीन होती है जिसका इस्तेमाल कुछ मापने के लिए किया जाता था, उसमें इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसीलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जितने भी चीज़ें हैं जिससे हम मेजरमेंट कर सकते हैं चीज़ों का, वो आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट आपका फिर एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर विद्युत ऊर्जा का संग्रहण नापते हैं इससे। नेक्स्ट है फिर आपका एपिडोस्कोप। एपिडोस्कोप से हम चित्रों को पर्दे पर उतारने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। फिर है सिनेमाटोग्राफी, इसका उपयोग फिल्मों को बड़े पर्दों पर दिखाने के लिए किया जाता है। और लास्ट है आपका पेरिस्कोप। पेरिस्कोप शायद यही क्वेश्चन पूछा गया था आपके DU B.ED entrance में कि पेरिस्कोप का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, फिर पनडुब्बियों व जहाज़ों में नीचे डूबे जहाज़ों को देखने के लिए किस चीज़ का उपयोग किया जाता है, तो पेरिस्कोप। हाँ, यही क्वेश्चन है जो कि आपका DU B.ED में पूछा गया था लास्ट या फिर लास्ट टू लास्ट ईयर में। नेक्स्ट है फिर आपका किलोस्कोप। किलोस्कोप का उपयोग किया जाता है टीवी में चित्रों को प्रदर्शित करने के लिए और जो जो शीशा होता है उसके रूप में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बिस्कोमीटर। बिस्कोमीटर का उपयोग द्रव की संयमता को मापने के लिए किया जाता है। तो यही है आज की वीडियो। आज ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी क्योंकि ये जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है हम एक एक करके ही कंप्लीट करेंगे। तो आज इतने ही चीज़ों के बारे में हमें पढ़ना था जो कि हमने कर लिया। बाकी आपकी प्रिपरेशन I hope सही ढंग से चल रही होगी। आप इसके अलावा भी अपनी अपना कुछ एफर्ट दे रहे होंगे अदर चीज़ों में, क्योंकि आ, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि एक साथ सभी चीज़ों को कवर करवा पाऊँ, बट जितना भी मेरे पास मटेरियल पड़ा है इम्पॉर्टेंटली वो सारा मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो इन सबको भी ध्यान में रखते हुए आप अपनी प्रिपरेशन करिए और ये भी नोट डाउन करते चलिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना मेरा एक्सपीरियंस रहा है उसके हिसाब से तो ये Jamia BEd and DU BEd दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इवन मैंने जो DU B.ED visual impairment वाला क्वेश्चन पेपर होता है उसको भी देखा और उसमें भी जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो बहुत ही जनरल है, बहुत ही नॉर्मल है, जैसे कि एनसीईआरटी से पूछे जाते हैं। और उसका कहीं ना कहीं पैटर्न मुझे जामिया बीएड की तरह लगा। Visual impairment and mental retardation वाला जो DU B.ED होता है उसका जो पैटर्न है वो जामिया बीएड के एंट्रेंस की तरह है, जो कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप जामिया बीएड दे रहे हो, DU B.ED नॉर्मल दे रहे हो, DU B.ED visual impairment के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे मेंटल रिटार्डेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, तो ये सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप सभी को ये वीडियो अच्छे से देखना है और समझना है और बाकी चीज़ें नोट डाउन करके रखनी है, ठीक है। तो आज से जितनी भी वीडियोज़ आएगी वो सभी के लिए होगी, like DU BEd normal, special and Jamia bed. आप सभी के लिए सारी वीडियोस मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो कि आप सभी को पूरी एंड तक देखनी चाहिए और अच्छे से सब चीज़ें समझनी चाहिए। बाकी आपके जो भी डाउट होंगे वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं मोस्ट प्रोबेबली चेक करूँगा आप सभी के कमेंट एंड उसके फिर आंसर देखने की कोशिश करूँगा। बाकी आप कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं कि क्या क्या जो टॉपिक्स हैं आपको पढ़ने हैं या फिर किस में आपको डिफ़िकल्टीज महसूस हो रही है, ताकि उन पे भी मैं वीडियो लाने की कोशिश करूँगा और वेरी सून आप सभी के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एंड वन मोर थिंग, जो इंग्लिश वाला था वो एक ट्यूटर हमें मिल चुका है जो कि आपको फिर इंग्लिश में मटेरियल प्रोवाइड कराएगा। So very soon you are going to get all the stuffs in English as well. तो यही था आज की वीडियो। आई होप आप सभी को सारे कॉन्सेप्ट इससे रिलेटेड क्लियर हो चुके होंगे। And thank you so much for watching this video once again and have a nice day. Bye bye.